अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, aqibleaks में आपको खुश आमदीद। तो नाजरीन, आपका और मेरा काफ़ी अरसे बाद इंटरेक्शन होने लगा है, अपलोडिंग नहीं कर सका, तो मैंने सोचा बड़ा इंपॉर्टेंट मौका है, आपके साथ इंटरेक्शन करते हैं, आपकी खिदमत में हाजिर होते हैं। आज हम जो है बड़े इंपॉर्टेंट टॉपिक पे बात कर रहे हैं। PCB ने जो है वो centralcontract का ऐलान किया है पाकिस्तान क्रिकेटर्स के। इसमें मैं आपको ये भी बताऊँगा, एंड पे बताऊँगा, आप मेरी वीडियो पूरी देखें, एंड पे मैं आपको ये बताऊँगा कि कौन सा खिलाड़ी कितने पैसे लेता है, कौन सी कैटेगरी वाला खिलाड़ी कितने पैसे लेता है और उसका इस दफ़ा increment कितना लगा है। तो व्यूअर्स, Pakistan Cricket Board ने जो है वो pakistancricketteam के centralcontract का ऐलान किया है, जिसमें तारीख़ में पहली दफ़ा जो है रेड बॉल और whiteballcricket के सेपरेट सेपरेट अलहदा अलहदा कॉन्ट्रैक्ट का ऐलान किया है। यानी testcricket का अलहदा है, वनडे और t20 cricket का centralcontract अलहदा है। और इस दफ़ा 20 से खिलाड़ी, तो लास्ट टाइम जो थे वो 20 खिलाड़ी थे, लेकिन इस दफ़ा जो है 33 खिलाड़ियों को centralcontract दिया है। तो PCB ने अपना centralcontract का दायरा कार ज़रा वसी किया है और बड़ा इंटरेस्टिंग ये सारा दायरा कार है जिसको सिनेरियो है। तो हम इस पर बात करते हैं। सबसे पहले A category की बात करते हैं। A category में no doubt no doubt no doubt Pakistan cricket team के इस वक्त तीन most important players Babar Azam, Muhammadrizwan और Shaheenafridi हैं, जो डिज़र्व करते थे redballcricket में भी, whiteballcricket में भी कैटेगरी ए में आने पे। तो इनको दोनों कैटेगरीज में, दोनों centralcontract में रेड बॉल और whiteballcricket में A category मिली है। और इस दफ़ा बड़े मज़े की बात, जब इन्होंने अलहदा अलहदा किए हैं तो पांच खिलाड़ी ऐसे हैं, तीन तो ये हो गए Babar Azam, Shaheenafridi और Muhammadrizwan. इसके अलावा imamulhaq और Hasan Ali। Imamulhaq opening batsman, Hasan Ali जो है वो फास्ट बॉलर हैं, ऑलराउंडर भी उनको कहा जा सकता है। उनको भी दोनों कॉन्ट्रैक्ट मिले हैं, लेकिन उनके थोड़े से मैं एलेबोरेट कर लूँ। Hasan Ali को जो whiteballcricket में सी कैटेगरी में रखा गया है, जबकि imamulhaq को जो है whiteball category में बी कैटेगरी में रखा है। redballcricket में जो है वो imamulhaq सी कैटेगरी में है, Hasan Ali बी कैटेगरी में है। imamulhaq ने ऑस्ट्रेलिया के खिलाफ टेस्ट सीरीज़ में 370 रन बनाए थे, जिसमें रावलपिंडी टेस्ट की दोनों इनिंग्स में सेंचुरी शामिल थी, तो ये एक बड़ा मुनफरिद रिकॉर्ड था। उन्होंने वनडे सीरीज़ में भी दो सेंचुरियाँ और एक एक सेंचुरी स्कोर की थी और 298 स्कोर किए थे। वेस्ट इंडीज़ के खिलाफ तीनों वनडे इंटरनेशनल मैचों में उनकी निस्फ सेंचुरियाँ शामिल थीं। तो उनकी जो whiteballcricket में परफॉर्मेंस है वो यकीनन उनको जस्टिफाई करती है बी कैटेगरी में लाने के लिए। तो पहले हम जो है वो whiteballcricket की बात करते हैं। कैटेगरी ए में मैंने जिसने आपको बताया Muhammadrizwan हैं, Babar Azam हैं, Shaheenafridi हैं, ये तीनों तो हैं ही। उनके साथ शादाब खान और फ़खर ज़मान को रखा गया। Shadab Khan no doubt vice captain है और उनकी whiteballcricket में जिस तरह की परफॉर्मेंस है वो किसी से ढकी छुपी नहीं है। बड़ी शानदार किस्म की रिसेंट में उनके हाल में परफॉर्मेंस रही है। फिर उन्होंने बॉलिंग में उन्होंने बड़ी अच्छी परफॉर्मेंस दी, बैटिंग में बड़ी अच्छी परफॉर्मेंस दी। उनके साथ फ़खर ज़मान है। फ़खर ज़मान की जो परफॉर्मेंस पे एक क्रिकेट का हल्का कहता है कि उनकी परफॉर्मेंस में तसलसल नहीं है। नो डाउट उनकी परफॉर्मेंस में तसलसल नहीं है, लेकिन वो white ball cricket की पाकिस्तान पाकिस्तान की white ball cricket का बड़ा अहम हिस्सा है। अब white ball cricket की कैटेगरी बी पे देखते हैं तो कैटेगरी बी में imamulhaq हैं। जैसा कि imamulhaq के बारे में मैंने आपको पहले बताया, imamulhaq ने बड़ी शानदार परफॉर्मेंस दी है। मैंने उनकी स्टैट्स भी आपके साथ शेयर किए हैं, तो वो डिज़र्व करते हैं बी कैटेगरी में। उनके साथ harisrauf को रखा गया है, फास्ट बॉलर जो हैं, स्पीड स्टार हैं, सुपर पेसर हैं, लाहौर कलंदर की तरफ से खेलते हैं। फिर Hasan Ali को सी कैटेगरी में रखा है, उनके स्टैट्स भी मैंने आपके साथ शेयर किए हैं। उनके साथ सी कैटेगरी में मोहम्मद Nawaz को रखा गया है, जो कि लेफ्ट आर्म ऑफ स्पिनर हैं और बड़े अच्छे बैटिंग भी, हिट सिक्स हिटिंग भी करते हैं, कंडीशंस के हिसाब से बड़ी लंबी बारी लेके चलते हैं। उनकी भी हालिया दिनों में परफॉर्मेंस अच्छी थी, हालिया सीरीज़ में परफॉर्मेंस अच्छी थी, स्पेशली पीएसएल में बड़ा अच्छा खेले हैं, तो उनको सी कैटेगरी में रखा गया है। White ball cricket में डी कैटेगरी को भी जो है वो मुतारिफ़ कराया गया है। ये बड़ी इंटरेस्टिंग कैटेगरी है, इसमें काफ़ी ऐसे प्लेयर्स हैं जिन पे बहस की जा रही है कि ये नहीं होने चाहिए थे। सबसे पहले तो हम haiderali की बात करते हैं। haiderali को white ball cricket की डी कैटेगरी में रखा है। मेरे पर्सनल ओपिनियन के मुताबिक उनकी डी कैटेगरी नहीं बनती, वो centralcontract का हिस्सा नहीं बनते, क्योंकि हाल ही में उन्होंने कोई इस तरह की परफॉर्मेंस नहीं दी। इवन पाकिस्तान की तरफ से वो खेले भी नहीं, लेकिन फिर भी उनको डी कैटेगरी में रखा है। मेरा अपना ये ख्याल है, एनालिसिस है, गलत भी हो सकता है, लेकिन मेरे मुताबिक haiderali को डी कैटेगरी में नहीं रखना चाहिए था। उसके साथ शाहनवाज़ दहानी है। मैं शुरू दिन से कहता हूँ शाहनवाज़ दहानी के साथ बड़ी ज़्यादती हो रही है, उसको हर टूर में ले जाते हैं, जो डेड मैच होता है वो उसको वो उसको खिला देते हैं, थोड़ी सी उसको मार भी पड़ जाती है, लेकिन उसको कोई अहम मैच नहीं दिया, क्रूशल मैच नहीं दिया जिस पे वो खेल सके। फिर कैटेगरी डी में मोहम्मद वसीम जूनियर को रखा गया है, ठीक है, वो अच्छे परफॉर्मर हैं। Hasan Ali का मेरे मुताबिक तो, मेरे नज़दीक तो उनका मुकाबला Hasan Ali के साथ है, क्योंकि वो नीचे आके बड़ी अच्छी स्लॉगिंग भी करते हैं, बॉलिंग भी बड़ी अच्छी करते हैं, उनका स्लो बॉल बड़ा अच्छा है, फिर यॉर्कर में बड़े तेज़ हैं, तो उनकी डी कैटेगरी में है, मेरा ख्याल है जस्टिफाई करेंगे वो भी आगे जाके। खुशदिल शाह को डी कैटेगरी में रखा है, मेरे मुताबिक खुशदिल शाह की सी कैटेगरी बनती थी। खुशदिल शाह को डी कैटेगरी में रखा है, जब वो आपके प्लान का मुसलसल हिस्सा है तो उनको सी कैटेगरी में रखें, तो उनकी परफॉर्मेंस के हिसाब से मेरे ख्याल से डी कैटेगरी उनके साथ नाइंसाफ़ी है। फिर Asifali को डी कैटेगरी में रखा गया है, हार्ड हिटर हैं, मुझे तो उनके वो चार छक्के याद हैं जो अफ़गानिस्तान के ख़िलाफ़ उन्होंने t20 world cup में दुबई के मैदान में मारे थे, क्या खूब दिल जीत लिया था उन्होंने चार छक्कों के बाद। फिर इसके बाद उस्मान कादिर और ज़ाहिद महमूद जो दो स्पिनर हैं उनको डी कैटेगरी मिली है। Usman Qadir white ball cricket का आज से दो साल पहले बड़ा अहम हिस्सा थे, लेकिन अब जो है उनको कभी कभी चांस मिलता है। डी कैटेगरी में रखा है, ठीक है, उनको मिलना चाहिए। ज़ाहिद महमूद को ऑस्ट्रेलिया के ख़िलाफ़ सीरीज़ थी, वहाँ पे उन्होंने अच्छा परफॉर्म किया। तो ये तो थी white ball category की पूरी लिस्ट मैंने आपसे शेयर की। अब हम बात करते हैं redballcricket के बारे में, यानी कि testcricket के बारे में, जो कि इस वक्त दुनिया क्रिकेट में सबसे अहम समझी जाती है। आईसीसी टेस्ट चैम्पियनशिप भी चल रही है, जिसकी वजह से हर टीम जो है चाहती है हम अपने खिलाड़ी जो हैं भरपूर तरीके से फॉर्म में रखें ताकि टेस्ट चैम्पियनशिप में जो है वो आगे जा सकें। तो redballcricket में जिस तरह कि मैंने आपको बताया, Babar Azam थे, Shaheenafridi थे और Muhammadrizwan, ये तीनों तो A category में शामिल हैं। इसके साथ A category में Azharali को रखा गया है। मैं समझता हूँ Azharali को A category बिल्कुल नहीं बनती थी, उनकी परफॉर्मेंस में बिल्कुल तसलसल नहीं है, माजरत के साथ। लेकिन Azharali no doubt best player हैं, बहुत अच्छे प्लेयर हैं, सीनियर प्लेयर हैं, लेकिन गुज़श्ता बारह माह में जिस तरह की उनकी परफॉर्मेंस थी उस पर बहुत से सवालिया निशान है। जहाँ पे उनको चाहिए था पाकिस्तानी टीम को उनका सहारा चाहिए था, वहाँ पे वो नहीं दे सके। उसके बाद B category में Hasan Ali और fawadalam को रखा गया। Hasan Ali की मैंने आपसे पहले स्टैट शेयर कर दी हैं, redballcricket में काफ़ी अच्छा परफॉर्म कर सकें और गुज़श्ता बारह माह में पाकिस्तान की तरफ से redballcricket में सेकंड हाईएस्ट विकेट टेकर हैं। fawadalam नो डाउट जिस तरह उन्होंने पाकिस्तान टीम में कम बैक किया और अपनी जगह पक्की की है और जिस अपनी परफॉर्मेंस की वजह से उन्होंने जगह पक्की की है, उनको डिज-, वो डिज़र्व करते थे B category में, बल्कि मेरे ख्याल से तो वो A category में डिज़र्व करते थे। imamulhaq को मैंने आपसे जिस तरह शेयर कर दिया, उनका स्टैट्स C category मिली है, बिल्कुल ठीक मिली है। नसीम शाह को C category मिली है, noumanali को C category मिली है, अब्दुल्ला शफीक को C category मिली है, जिन्होंने ऑस्ट्रेलिया के खिलाफ बड़ी बेहतरीन शानदार किस्म की परफॉर्मेंस दी है। फिर इस दफ़ा PCB ने जो redballcricket में D category मुतारिफ़ कराई है, उसमें भी कई खिलाड़ी ऐसे हैं जिसमें, अ, जिनकी शमूलियत पे और एक्सक्लूजन पे जो है वो सवालिया निशान लगा हुआ है। तो यहाँ पे तो सबसे पहले मैं नाम लूँगा yasirshah का, जो गुज़श्ता सीज़न में बड़े अच्छे थे, उनकी इस दफ़ा तनज़ली हुई है और D category में चले गए हैं। वो अपनी परफॉर्मेंस की वजह से भी उनकी फॉर्म भी नहीं थी, फिर वो इंजरीज़ का शिकार भी रहे जिसकी वजह से वो नहीं, अ, ऐसा परफॉर्म कर सके। फिर Sarfrazahmed पे बड़ा ना बात हो रही है कि जी 2017 चैम्पियंस ट्रॉफी के कप्तान को D category मिली है redballcricket में, तो मेरा ख्याल है ठीक मिली है, बल्कि उनको अभी, अ, रेस्ट दे देना चाहिए था थोड़ा सा, क्योंकि गुज़श्ता, अ, एक बारह माह में उन पे, उन, उनको कोई ऐसा मैच नहीं मिला जहाँ पे वो खेल सकें Muhammadrizwan की मौजूदगी में। लेकिन फिर भी मोहम्मद, अ, Sarfrazahmed, अ, अच्छे बैट्समैन हैं, उनको D category मिली है, उनके लिए बेस्ट ऑफ लक है। फिर आबिद अली जो, अ, गुज़श्ता बारह माह में काफ़ी, अ, एक ड्रामाई अंदाज़ में उनकी वापसी हुई है, उनको दिल का मसला हुआ था, टाइम आया था कि लोग कह रहे थे, क्रिकेट फैंस कह रहे थे कि वो शायद ना खेल सकें, लेकिन वो आए हैं, उन्होंने खेले हैं और क्रिकेट मैदान में वापस आए हैं। नो डाउट उनकी सलाहियतों से किसी को इनकार नहीं है। वो इस वक्त जो है D category में, उनके साथ शान मसूद को रखा गया। सरप्राइजिंगली redballcricket के इस वक्त बेस्ट इन फॉर्म बैटर हमारे जो हैं शान मसूद हैं, जिन्होंने इंग्लिश काउंटी में बड़ी अच्छी परफॉर्म, परफॉर्मेंस दी है, फिर पाकिस्तान की काउंटी में बड़ी अच्छी परफॉर्मेंस दी है, लेकिन उनको D category में रखा है। कोई बात नहीं, pakistancricket है, इस तरह की बातें होती रहती हैं, छोटी मोटी बातें होती रहती हैं। उनके साथ जो है सऊद शकील को D category में रखा गया, लेफ्ट आर्म बैट्समैन है, उनको D category में रखा है, तो उनको भी चांस थोड़े मिले, लेकिन जहाँ पे मिले उन्होंने काफ़ी हद तक फॉर्म परफॉर्म किया है, तो उम्मीद है वो भी जो है फ्यूचर में इस चीज़ को जस्टिफाई करेंगे। अच्छा, अब बात करते हैं कुछ ऐसे क्रिकेटर्स की, अ, जो सरप्राइजिंगली centralcontract का हिस्सा नहीं बने। सबसे पहले तो नाम आता है फ़हीम अशरफ का। फ़हीम अशरफ आपके छः माह पहले ऑल फॉर्मेट में बेस्ट ऑलराउंडर माने जाते थे और उनको कहा भी जाता था। लेकिन ऐसा क्या हुआ कि अचानक ही वो centralcontract से बाहर हो गए और उनको एक भी सेंट्रल, ना redballcricket का centralcontract मिला, ना whiteballcricket का centralcontract मिला। तो बड़ा सरप्राइजिंग है। इमाद वसीम को centralcontract नहीं दिया गया। नो डाउट उनकी परफॉर्मेंस ऐसी नहीं रही, उनको चांस भी नहीं मिला, वो सिर्फ t20 क्रिकेट तक महदूद थे, लेकिन उनको centralcontract ही नहीं दिया गया, उनको ड्रॉप कर दिया गया। फिर मोहम्मद हसनैन, chiefselector साहब कहते हैं उनके बॉलिंग एक्शन का इशू है, मोहम्मद हसनैन को बाहर किया गया। नौजवान जो है वो हमारे फास्ट बॉलर हैं, उनको इमर्जिंग कैटेगरी में ही रख लेते। इमर्जिंग कैटेगरी में जिस तरह अब काफ़ी क्रिकेटर्स हैं, हसीबुल्ला है, कामरान गुलाम है, मोहम्मद हुरैरा हैं, चार पांच क्रिकेटर्स हैं जिनको इमर्जिंग कैटेगरी में रखा है, उनको भी इमर्जिंग कैटेगरी में रख लेते तो, लेकिन उनको भी ड्रॉप कर दिया गया है। जिनके बॉलिंग एक्शन पे अभी हाल ही में जो है वो दुरुस्त हुआ है, वो दोबारा क्रिकेट के मैदान में वापस आए हैं। और उसके बाद जो सबसे अहम centralcontract से एक्सक्लूजन है और जिसका मुझे पर्सनली बहुत दुख हुआ है, वो है sajidkhan, off spinner sajidkhan। मुझे ये समझ नहीं आई आप sajidkhan को centralcontract से कैसे ड्रॉप कर सकते हैं। एक तरफ chiefselector साहब कहते हैं कि बारह माह के दौरान, अगले बारह माह के दौरान वो खिलाड़ी जो इस centralcontract का हिस्सा हैं वो अगले बारह माह हमारे प्लान का हिस्सा हैं। यानी sajidkhan आपके प्लान का हिस्सा नहीं है, वो centralcontract से बाहर हुए हैं, वो आपके प्लान का हिस्सा नहीं है। आप एक पाकिस्तान इस वक्त मौजूदा जो खिलाड़ी हैं उसमें वाहिद ऑफ स्पिनर को कैसे नज़र नज़रअंदाज कर सकते हैं, कैसे? बिल्कुल मेरी समझ से तो बाहर है। आप ऑस्ट्रेलिया की मैं आपको एग्जांपल देता हूँ, वहाँ पे एक अकेले नथन लायन है, अलोन स्पिनर हैं और वो ऑस्ट्रेलिया को मैच जितवा रहे हैं। एशियन कंडीशंस में बांग्लादेश में देख लें, इंडिया में देख लें, पाकिस्तान में देख लें, फिर आप श्रीलंका में देख लें, उन्होंने किस तरह की परफॉर्मेंस दी है। एक ऑफ स्पिनर है, आपके पास एक ऑफ स्पिनर था, आपने उसको भी बाहर कर दिया है। sajidkhan के स्टैट्स जो हैं वो मैं आपके साथ थोड़े से शेयर कर दूँ। उन्होंने सात टेस्ट मैचेस में ट्वेंटी टू विकेट्स लिए हैं। माना कि उनकी हाल ही में जो ऑस्ट्रेलिया के खिलाफ सीरीज़ थी वो इतनी अच्छी नहीं रही, लेकिन आप उनको एक सीरीज़ में एक सीरीज़ की बुनियाद पर कैसे ड्रॉप कर सकते हैं? उन्होंने बांग्लादेश के खिलाफ जो है इतनी अच्छी परफॉर्मेंस दी, वहाँ पे पाकिस्तान को हम मैच जितवाए, लेकिन आप ऑफ स्पिनर को आपने बाहर कर दिया है, मेरी समझ से बहुत बाहर है। sajidkhan को मैंने आपको आप ये रिमाइंडर दे रहा हूँ व्यूअर्स, मैं आपको थोड़ा सा मेरी बात ये माइंड में रखिएगा। पाकिस्तान टीम जो श्रीलंका जा रही है, पाकिस्तान टीम को बहुत क्राइसिस का सामना कर करना पड़ सकता है ऑफ स्पिनर की कमी के बायस। सलमान अली आगा को chiefselector साहब कहते हैं सलमान अली आगा ऑफ स्पिनर हैं, लेकिन आपको इफ़ एंड बट्स वाले प्लेयर्स नहीं चाहिए, आपको एक प्रॉपर बैट्समैन या प्रॉपर बॉलर चाहिए होते हैं। जिस तरह noumanali left arm off spinner हैं, इस तरह साजिद sajidkhan जो हैं वो राइट आर्म ऑफ स्पिनर हैं, जो कि लेफ्ट आर्म बैट्समैन के लिए ख़तरे की घंटी साबित हो सकते हैं, लेकिन आपको आपने उनको बाहर कर दिया। मुझे तो समझ नहीं आई sajidkhan को इंक्लूड sajidkhan का किस बेसिस पे बाहर किया गया है? chiefselector साहब उन्होंने प्रेस कॉन्फ्रेंस की, उसमें उन्होंने कहा जी उनके बॉलिंग एक्शन का कोई मसला है। तो भाई बॉलिंग एक्शन किसने सही कराना है? बॉलिंग एक्शन आप लोगों ने ठीक कराना है ना, मैनेजमेंट ने ठीक कराना है। आपने एक ऑफ स्पिनर इसका मतलब ज़ाया कर दिया। श्रीलंका में उनके जो प्लेइंग इलेवन में तीन से चार बैट्समैन लेफ्ट हैंडेड है, तो किसके थ्रू आप उनको पकड़ेंगे? noumanali के थ्रू पकड़ेंगे? वो कभी भी नहीं हो सकता, पॉसिबल ही नहीं है। ठीक है, अगर आप on the day fast bowling conditions Pakistan को ना मिली तो पा, पाकिस्तानी स्पिनर्स आएंगे। पाकिस्तानी स्पिनर yasirshah भी लेग स्पिनर है, noumanali left arm off spinner है, तो आपके पास तो राइट आर्म ऑफ स्पिनर कोई है ही नहीं, वहाँ पे आप फंस जाएंगे। तो नाज़रीन, अब आ गया वीडियो का सबसे अहम हिस्सा कि pakistancricketteam के प्लेयर्स को कितनी तनख्वाह मिलती है। इस दफ़ा increment भी लगा है, हमारे ज़राए के मुताबिक 20% increment लगा है पाकिस्तान क्रिकेटर्स का। तो कैटेगरी ए में जो है उनकी तनख्वाह मैं आपके साथ शेयर करता हूँ। गुज़श्ता सीज़न में कैटेगरी ए वाले को तेरह लाख पचहत्तर हज़ार रुपये मिलते थे, thirteen lakhs seventy five thousand rupees per month. B category वाले को नौ लाख सैंतीस हज़ार पाँच सौ रुपये मिलते थे, मतलब nine lakhs thirty seven thousand and five hundred rupees only, ये बी कैटेगरी वाले को मिलते थे। सी कैटेगरी वाले क्रिकेटर्स को माहाना जो है वो छः लाख सतासी हज़ार पाँच सौ रुपये मिलते थे, छः लाख सतासी हज़ार पाँच सौ, मतलब six lakh eighty seven thousand and five hundred rupees only, ये सी कैटेगरी वाले को मिलते थे। इस दफ़ा जो है क्रिकेटर की चांदी हुई है, Pakistan Cricket Board की तरफ से जो है मैच फ़ीस का दस दस फीसद इजाफा कर दिया गया है। और मैं यहाँ पे थोड़ी सी आपको जो है बात को क्लियर कर दूँ कि रेड बॉल और whiteballcricket के क्या मुश्तरका पैसे मिलेंगे, तो ऐसा बिल्कुल नहीं है। फॉर एग्जांपल Babar Azam है, Babarazam, Muhammadrizwan और Shaheenafridi दोनों कैटेगरीज में शामिल हैं, तो इनको उधर से भी उतने पैसे मिलेंगे, इधर से भी, यानी कि डबल उनको पैसे मिलेंगे। तो इस दफ़ा जो है क्रिकेटर्स की काफ़ी चांदी हुई है। pakistancricketteam के जो खिलाड़ी हैं वो हमारा सरमाया है, हमारे स्टार्स हैं। तो उम्मीद है आपको मेरी वीडियो जो है वो पसंद आई होगी। इसको लाइक कर दें और अपनी राय जो है वो कमेंट सेक्शन में लाजमी दीजिएगा। अपना ख्याल रखिएगा। खुदा हाफिज़।